सुनिल शेटी ने अपने बॉलिवुड करियर पर दिया शौकिंग स्टेटमेंट अक्षे कुमार और अजे देवगन पर कही बड़ी बात आखिर किस बात के लिए की टाइगर श्रॉफ और आयुशमान खुराना की तारीफ आएए जानते हैं पूरी खबर बॉलिवुड के बहतरीन आक्टर सुनिल शेटी इन दिनों फिल्मों से काफी दूर है इन दिनों आक्टर अपने परिवार के साथ हैं बता दे कि सुनिल शेटी ने 1992 में आई अपने फिल्म बलवान से बॉलिवुड में डेब्यू किया था अक्टर हमें बॉर्डर, काटे, धड़कन, हेरा, फेरी जैसी कई सुपरहिट फिल्मों में नजर आए थे जहां बॉलिवुड दर्शक उन्हें अक्षिन हीरो समचने लगे थे लेकिन आज कई साल बाद सुनिल शटी का कहना है कि उन्होंने अपने करियर में कई गलतिया कर दी जिस वजह से आज वो अक्षे कुमार, सलमान खान और अज़ेत एगविन की तरह काम नहीं कर पा रहे हाली मैं आक्टर ने आइनेस को दिये अपने खास इंटर्व्यू में बात को कुबूल किया है सुनिल शटी कहते हैं कि मेरी दिक्कत ये नहीं है कि मैं कोई टाइप कास्ट हीरो बन गया था मैंने शुरुआत से ही सेफ प्ले करने की सोची अक्टर आगे कहते हैं कि अगर कभी सिर्फ कुछ ही लोगों के साथ काम करेंगे या फिर किसी एक डारेक्टर के साथ एक बैनर के साथ काम करेंगे तो इसका मतलब ये होता है कि आप में निर्णाय लेनी की शमता नहीं है मैंने रिस्क नहीं लिया अक्टर आगे कहते हैं अगर अपनी अदाकारी के साथ रिस्क नहीं लेते तो आपको खुद का स्टाइल बनाना पड़ता है वो कहते हैं आज सलमान खान, आयुशमान, टाइगर ने आप में लिए रास्ते खुद तयार किये हैं हम सभी सेल्फ मेड हैं हमने खुब सारी गलतियां की हैं लेकिन मेरे साथ अक्षे और अजे भी थी, उनके सितारे आज भी चमक रही हैं मैंने कभी खुद की मार्किटिंग नहीं की, वही मेरे साथ कि सितारों ने इस पर काम किया और यही वज़ह है कि आज वो मुझ से आ गए हैं आज अक्षी कुमार और अजे देबन के साथ कोई भी 500 करोड की फिल्म बनाने के लिए राजी हो जाएगा, लेकिन कोई मेरे साथ 50 करोड की फिल्म बनाने से पहले कई बार सोचेगा वैल इतना ही नहीं अपने इस इंटर्व्यू में सुनिल शेटी ने आयुशमान और टाइगर श्रॉफ की भी तारीफ की सुनिल शेटी ने अपने इस खास इंटर्व्यू में आगे कहा कि एक सुनिल शेटी था जो कुछ साल में असफल हो गया क्योंकि वो सिर्फ सब्जेक्ट वाली फिल्मों पर काम करता था इसकी वज़त थी कि मैं शुरुआत से ही अपनी मार्किटिंग के पीछे रहा आज जब मैं टाइगर शौफ और आयुशमान खुराना को देखता हूँ तो अच्छा लगता है कि ये कितना बढ़िया काम कर रही है बॉलिवूट की नई जेनरेशन एक खास रहका सिनेमा लेकर दर्शकों तक पहुची है जो समय के साथ नए एक्सपरिमेंट कर रही है उन्होंने ये भी कहा कि नई सितारों ने अपने लेट शुरुआत से ही इमेज बिल्डिंग का काम किया है टाइगर और आयुशमा निश्चित तोर पर अपने दर्शकों के बीच अपनी पहचान बनाने में काम्याब रही है जिस वजह से आज इंडस्ट्री इनके साथ रुस्क लेने को तयार है वेल रिसेंट्ली सुनिल शट्टी ने मुंबई सागा में कैरेक्टर निभाया था जिसके लिए उन्होंने तारिफ भी बटोरी वेल फिलहाल आप हमें बताये कि आप सुनिल शट्टी के इन स्टेट्मेंट से कितने सहमत है पोस्ट करिए अपने कमेंट्स इन सुनिल ने भी जबते हैं